हमारी आज की कहानी का शीर्षक है सच्चा समझदार स्रावस्ति के दो युवकों में बड़ी गहरी मित्रता थी दोनों ही दूसरों की जेब काटने का धंदा करते थे एक दिन एक इस्थान पर भगवान बुद्ध का प्रवचन चल रहा था अच्छा उसर जानकर दोनों मित्र वहीं पूँचे उन में से एक को भगवान बुद्ध का प्रवचन बहुत अच्छा लगा और वह ध्यान अवस्तित होकर सुनने लगा दूसरे ने इसी बिच कई लोगों की जेब काट ली साम को दोनों घर लोटे एक के पास धन था और दूसरे के पास सद्विचार जेब काटने वाले दोस्त ने दोसरे दोस्त पर व्यंक कस्ते हुए कहा तू बड़ा मूर खेरे जो दूसरों की बातों से प्रवाइत हो गया अब इसी पांडित का भोजन पका और पेड़ भर अपने पिछले किये हुए कर्मों से दुखी दूसरा जेब कत्रा भगवान बुद्ध के पास लोट गया और उसने सब हाल कहा बुद्ध ने समझाया वत्स जो अपनी बुराईयों को पहचान कर उन्हें निकालने का प्रयत्न करता है वहीं सच्चा समझदार है पर जो बुराई करता हुए भी पंडित बनता है वह महामूर्खी है आपको आज की कहानी कैसी लगी यह हमेज ज़रूर बताएं और इस पे अपने विचार देने के लिए नीचे कमेंट बॉक्स पे इने विचार लिखिए और अगर आपको यह चैनल पसंद आया तो इसे लाइक करें और शेयर और सब्सक्राइब करें धन्यवाद